नमस्कार दोस्तो मैं डॉक्टर संभीप दोस्तो हाजरूं आपके सामने अपनी नहीं वीडियो के साथ है तो दोस्तो ये देखें ये हमारा शिंगरफ संखिया योग बन रहा है इसमें डेड़ ग्राम संखिया और पंदरा ग्राम शिंगरफ ये आप देख सकते हैं शिंगरफ और संखिया दोस्तो ब्हुत ही हाईफाई क्वाल्टी का ये शिंगरफ हमने बनाया है और ये हमारी संखिया और ये संखिया का जुहर तो इन दोनों को हम मिक्स करेंगे देड़ ग्राम संखियां का जुहर और पंद्रा ग्राम शंग्रब भसम अब इन दोनों को हमें करना है खरल ये दोस्तों सुका ही हमें खरल करना इसमें किसी भी तरह का कुछ नहीं डालना और लगबग एक घंटा खरल करने के बाद ये हमें अपने मरीजों को दे देना है ये एक चावल के बराबर सुबह, शाम, मक्षन या मलाई के साथ खाया जाएगा खाना खाने के बाद और इसके साथ दूद घी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तमाल करना है तो दोस्तों ये फार्मूला खास करके उन मरीजों के लिए है जो इलाज करवा करवा के ठक चुके हैं इलाज करवा करवा के ठक चुके हैं कोई भी दवा काम नहीं करती अच्छे अच्छे फार्मूले खाने के बाद भी शिगर पातन नमर्दी खत्म नहीं होता तो उन भाईयों के लिए ये वाला नुस्का होता है अब हमारे एक पेशेंट हैं तो उनके लिए मैं ये फार्मूला भेज रहूँ तो उन्होंने कहा था कि डॉक्टर साब इसकी वीडियो बना देना अलाकि ये फार्मूला दोस्टों पहले मैंने यूटिउब पे बताया नहीं है ये पहली बार मैं फार्मूला बता रहूं अपने उस भाई के कहने पे बार-बार उन्होंने कहा मुझे कि फार्मूला जब बनाओंगे तो उसकी वीडियो बना देना तो उस भाई की फर्माईश पे ये वीडियो मैं बना रहूँ बाकि दोस्तों ये वो चीज है कि आप 4-5 दिन खाओगे तो आप देखोगे कि आपके पैनिस में बहुत जबरदस्त तनाव आ रहा है बहुत जबरदस्त टाइमिंग लग रही है बाकि इसके साथ दोस्तों खटी तली चीजें नशा अहस्त में थुन ये प्रहेज करने है दूद घी दही लसी ये चीजें ज़्यादा से ज़्यादा इस्तमाल करनी है बाकि आप नोनवेज अगर खाते हैं नोनवेज ले सकते हैं बाकी मैं तो दोस्तो नोनवेज के खिलाफ हूँ दूद घी के अंदर जो पावर है वो किसी भी नोनवेज आइटम में नहीं है तो जो मेरे भाई इसे यूज करना चाहते हैं वो यूज कर सकते हैं बाकी दोस्तो आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कर ले और आगे आने वाले टाइम में अब थंडों का मौसम आ गया आप बहुत अच्छे अच्छे फार्मूले बनाए जाएंगे तो उमीद करता हूँ दोस्तो मेरे दोरा दे गई जानकर यह अच्छी आपको अच्छी लगी होगी धन्यवाद